चलिए, सो नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं। एक प्रीवियस लेक्चर का छोटा सा टॉपिक भी बचा हुआ है, उसको हम लास्ट में लेते हैं। ये छोटा सा टॉपिक है, सो उसको भी हम डेफिनेटली कवर करेंगे। सो ये 15-20 मिनट ऑन हायर साइड अगर आप लोगों ने फटाफट रिस्पॉन्ड कर दिया तो 15-20 मिनट्स का ही टॉपिक है, but few questions we have to solve this. So estimated tax payment के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो Estimated Tax Payment का मतलब as per US tax law, so US tax law के अकॉर्डिंग Estimated Tax Payments मतलब एडवांस टैक्स आपको क्या करना पड़ेगा, पेमेंट करना पड़ेगा। सो सर एडवांस टैक्स का पेमेंट क्यों किया जाता है, इसका लॉजिक सिंप्लीफाई है। गवर्नमेंट का सोचना है कि इनकम आप रोज अर्न करते हैं ना, प्रॉफिट आप रोज कमाते हैं, तो जब प्रॉफिट आप रोज कमाते हैं तो टैक्स भी तो आप पहले भरें, तो आप जैसे जैसे इनकम कमाएँ वैसे वैसे टैक्स पे कर दें, तो एस्टिमेटेड बेसिस पे आपको क्या करना पड़ता है, एडवांस टैक्स पे करना पड़ता है। तो अक्रॉस द वर्ल्ड, चाहे इंडिया हो, अमेरिका हो, ऑस्ट्रेलिया हो, कनाडा हो, सारे वर्ल्ड में एडवांस टैक्स का कॉन्सेप्ट है। अब सर एडवांस टैक्स भरना कितना चाहिए? तो एडवांस टैक्स आप बताइए क्या एक्चुअल भर सकते हैं, क्या एक्चुअल इनकम के ऊपर भरेंगे या एस्टिमेटेड के ऊपर भरेंगे? तो सर ऑब्वियस सी बात है, एडवांस टैक्स आप करंट फाइनेंशियल ईयर के लिए पे कर रहे हैं। जैसे सपोज दैट अमेरिका में अगर हम अभी 2023 की बात करें, अगर आपका कैलेंडर ईयर है, फर्स्ट जनवरी से थर्टी फर्स्ट दिसंबर आपका ईयर एंड होता है, तो इस साल के लिए ही आपको एडवांस टैक्स भरना है 2023 के लिए। तो उन्होंने एक रूल बना दिया, एटलीस्ट 90% of the final income tax through withholding और Estimated Tax Payments. मतलब आपको कम से कम नब्बे परसेंट, नाइन्टी परसेंट आपका क्या करना पड़ेगा, जो टैक्स की लायबिलिटी आने वाली है। यहाँ पर इनकम टैक्स अकेले वर्ड नहीं है, अभी वहाँ लिखा जरूर है फाइनल इनकम टैक्स, लेकिन अभी यहाँ पे इनकम टैक्स का भी मीनिंग कुछ और है, वो भी हम समझेंगे इनकम टैक्स का मीनिंग क्या है। लेकिन आपको ये डे वन से पता होना चाहिए कि आपकी जो भी ओवरऑल इनकम आने वाली है उसका एटलीस्ट 90% टैक्स आप क्या करें, दो तरीके से भर दें, Estimated Tax और Estimated Tax किस तरीके से भर दें, या तो आप एक्चुअल में पेमेंट कर दें या उसको सेल्फ असेसमेंट करके कर दें। तो चॉइस इज योर कि आप विथ हेल्ड टैक्स आपका जो टीडीएस कट जाता है वो भर दें या सेल्फ असेसमेंट करके आपको पे करना पड़ेगा। तो individual who earn income not subject to withholding must pay estimated tax on that income is quarterly installment. रोज तो नहीं भरा सकते। उन्होंने एक सिंपल रूल बना दिया कि आपको क्या करना है, आपकी जो भी इनकम होगी उसका 90% इनकम टैक्स या तो विथ हेल्ड में भर दें या सेल्फ असेसमेंट खुद डिपॉजिट करके पेमेंट कर दें। सर रोज नहीं कर सकते, तो उन्होंने क्वार्टरली बना दिया। इंडिया में भी क्वार्टरली है, तो यहाँ का ईयर फर्स्ट जनवरी से थर्टी फर्स्ट दिसंबर एंड होता है, तो कहीं ना कहीं ड्यू डेट्स होना चाहिए। ये ड्यू डेट्स एग्जाम में पूछी जाती है, मतलब एग्जाम में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में आपको ड्यू डेट्स के ऊपर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और 200 परसेंट देखने को मिलेंगे। कोई सा भी एग्जाम हो, ये Estimated Tax का एक या दो मार्क्स का क्वेश्चन आपसे पूछ नहीं है। बट स्टूडेंट यहाँ पे स्ट्रगल करते हैं, वो अभी आप खुद करेंगे। देखो जो मैं समझा रहा हूं आपको उसके बेसिस पे क्वेश्चन पूछूंगा आपसे। अभी आपको एक बात समझ में आई सर, 90 परसेंट भरना है और क्वार्टरली भरना है। तो पहला क्वार्टर जनवरी टू मार्च 15 अप्रैल तक भर दो। कितना भर दो वो नहीं बताया अभी, अभी वो बताऊंगा मैं कितना। अभी आपको ये तो नहीं बताया ना, अभी तो आपने बोला कि 90 परसेंट तक का भरना पड़ेगा, कितना कितना भरना पड़ेगा वो भी समझेंगे। पर ड्यू डेट्स दूसरे क्वार्टर, तीसरा क्वार्टर और लास्ट क्वार्टर की जो डेट है वो अगले साल की 15 जनवरी। मतलब अगर हम 2023 के रिस्पेक्ट पे बात करें तो इसका, इस लास्ट क्वार्टर का आपको 2024 की फिफ्टींथ ऑफ जनवरी तक क्या करना पड़ेगा, फोर्थ इंस्टॉलमेंट की पेमेंट करनी पड़ेगी। तो सर जन दूसरे में दो महीने कैसे हुए सर? जनवरी से मार्च तीन महीने हो गए ना। हाँ वो शायद एक सेकेंड, तीन दो पांच, वो डेट लिखने में गलत हो गई है। नहीं ठीक है, यही डेट है। जनवरी फरवरी मार्च तीन महीने हो गए तो पांच, और जून जुलाई अगस्त कितने हो गए आठ, सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर चार, यही डेट है, सही है। सो यहां का आपको टैक्स क्या करना पड़ेगा, पंद्रह जून तक डिपॉजिट करना पड़ेगा। तो अल्टीमेटली हम क्या कर रहे हैं, अप्रैल पंद्रह अप्रैल, पंद्रह जून और पंद्रह सितंबर और पंद्रह जनवरी तक सारा का सारा टैक्स भरने हैं। सर इनकम टैक्स की रिटर्न की डेट कौन सी है, पता है किसी को? इनकम टैक्स की रिटर्न फाइलिंग की डेट अमेरिका में कौन सी है? पहले डे पे बताया है, याद हो आप लोगों को तो। हम्म, याद है कि नहीं है? पंद्रह अप्रैल तक, थर्टी फर्स्ट मार्च नहीं है, पंद्रह अप्रैल, नॉर्मली पंद्रह अप्रैल तक आपको क्या करना पड़ता है। अब सर जिस दिन संडे आ गया तो संडे सैटरडे आ गया तो उन्होंने बोला नेक्स्ट डे पे सर फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल को सैटरडे संडे है, सर फिफ्टीन अप्रैल को सैटरडे है, तो फिर क्या करेंगे? सोलह सत्रह सेवनटीन्थ ऑफ अप्रैल को आप क्या करेंगे? बट कंडीशन क्या है कि वहां पर भी उस दिन भी कोई लीगल हॉलीडे नहीं होना चाहिए। मतलब सीधी बात है सर, नेक्स्ट वर्किंग डे पे आपको क्या करना पड़ता है, सैटरडे संडे अगर आ गया हो तो आपको नेक्स्ट वर्किंग डे पर आपका Estimated Tax का क्या करना पड़ेगा, पेमेंट करना पड़ेगा। सीधी बात, इतनी सी बात है। तो सर ज्यादा तो कॉम्प्लिकेट था नहीं, फिर भी आपने इसको क्यों लिया? कॉम्प्लिकेशन यहां से शुरू होगा। बस ये पार्ट।
एग्जाम में टू क्वेश्चन आते हैं और अगर सिमुलेशन आ गया सीपीए में तो फिर ये करीब करीब दस मार्क्स का हो गया। तो अब देखिए इंस्टॉलमेंट के लिए क्या लिखा है और आप सिंप्लीफाई पढ़कर अंडरस्टैंड कर सकते हैं क्या बोलना चाह रहे हैं। अगर हम देखें तो each instalment must be 25% of least of the following. या तो आप क्या करेंगे, 100% ऑफ प्रायर ईयर टैक्स। अगर आपने इनकम टैक्स का रिटर्न फाइल किया है पिछले साल 2023 का आपको एडवांस टैक्स पे करना है, तो आप क्या करेंगे, 2022 का इनकम टैक्स का रिटर्न उठाएँगे और देखेंगे कि कितना टैक्स पे किया, उतना का उतना 100% का कैलकुलेशन करेंगे। जैसे लेट से आपने 60,000 का पेमेंट किया है तो 60,000 का आप 25% क्या कर देंगे, इधर पहले वाले यहाँ पे जमा करा देंगे जनवरी टू मार्च तक, मतलब 15 अप्रैल तक आपको क्या करना पड़ेगा, वो जमा कराना पड़ेगा। तो पहली कंडीशन दी कि अगर आपने लास्ट ईयर का इनकम टैक्स का रिटर्न फाइल किया तो 100% ऑफ प्रायर ईयर टैक्स को ले लो। सर दूसरी कंडीशन डाली है 90% of the current year tax. ये कैसे कैलकुलेट करोगे आप? क्या क्वेश्चन में आप इसको प्रैक्टिकल लाइफ में कैसे कैलकुलेट करोगे बताइए? आप अभी फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल को खड़े हो, कैसे बताओगे करंट ईयर का टैक्स क्या होगा, कैसे बताओगे? हम्म सर हम एस्टिमेट करेंगे कि हमारा पिछले साल अगर 60,000 का टैक्स है, इस साल हमारी 10% इनकम बढ़ गई है, तो हम एस्टिमेट कर लेंगे कि इस साल हमारी इनकम क्या आ सकती है, 66,000 आ सकती है। तो 90% ऑफ करंट ईयर टैक्स। तो वो जो लास्ट में 90% of annualise current year tax लिखा है, अगर आपकी इनकम अनइवन होती है तो फिर आप एनुअल परसेंटेज निकाल लोगे। मतलब कभी 10,000 हो जाती है, कभी 20,000 हो जाती है, कभी 25,000, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, एक एनुअलाइज इनकम टैक्स का रिटर्न, एनुअलाइज रेट निकालना पड़ेगा, एनुअलाइज। तो उन्होंने आपको क्या बोला, हाँ सेकंड और थर्ड में डिफरेंस समझ में बहुत कम आएगा, तो अभी इसको काट दो, मैंने लिख के दिए, बहुत सारे ऑथर ने तो ये लाइन ही हटा दी है, अभी के लिए हटा दो।
थोड़ी देर के लिए। अभी ये समझो कि सर करंट ईयर का टैक्स निकालना है उसका 90 परसेंट और पिछले ईयर का टैक्स निकालेंगे उसका 100 परसेंट, दोनों में से जो कम है, दोनों में से जो कम है वही हमारा क्या हो सकता है, दोनों में से जो कम होगा उसका 25 परसेंट हर इंस्टॉलमेंट में जमा करा देंगे। ठीक है, यहाँ तक तो समझ में आ गया ना, तीसरी लाइन छोड़ दो अभी, यहाँ तक सबको क्लियर है क्या कहना चाह रहे हैं? कोई ऐसा स्टूडेंट जिसको यहीं तक क्लियर नहीं हो कि सर पिछले 2022 की इनकम को एस्टिमेट करेंगे, एस्टिमेट तो करना नहीं पड़ेगा 2022 की, क्योंकि 2022 में तो आपने एक्चुअल में रिटर्न फाइल किया होगा। 2023 की आपको एस्टिमेट करना पड़ेगा कि हमारी इनकम ये है, ये हम डिडक्शन ले सकते हैं, ये हमारी टैक्सेबल इनकम होगी, और एस्टिमेटेड बेसिस पर टैक्स का कैलकुलेशन कर लेंगे और उसका 90 परसेंट निकाल लेंगे, और दोनों में से जो कम होगा वही हमारा टोटल एस्टिमेट टैक्स का पेमेंट होगा, और उस टोटल का 25 परसेंट हर 15 अप्रैल 15 जून जो भी डेट थी वहाँ तक पे करते जाएँगे। अभी क्वेश्चन में समझो ये लाइन नहीं लिखी, मैंने लिख कर दी है क्योंकि बहुत ही टेक्निकल पार्ट में कवर होगी, लेकिन अभी हमको पहले बेसिक तो समझ में आए। सर आपने ये समझा दिया 25 परसेंट, ठीक है। उसके बाद एक नीचे लाइन लिखी है कि यहाँ पे इनकम टैक्स का मतलब क्या है, AMT, self employment tax, household employed tax, जितने भी टैक्स हैं सबका टोटल निकालना पड़ेगा। रेगुलर टैक्स भी लिखा है चार। अब आप पूछोगे सर एएमटी क्या है, पूछोगे ना, नहीं बता सकते, sorry to say right now नहीं बता सकते, क्योंकि फिर आप अल्टरनेटिव मिनिमम टैक्स बताना पड़ेगा। अल्टरनेटिव मिनिमम टैक्स का मतलब ये होता है कि इनकम टैक्स बोलता है कि आप इतना तो मिनिमम टैक्स आपको भरना ही पड़ेगा। हो सकता है कि इनकम टैक्स के प्रोविजन लगाकर आपकी टैक्स लायबिलिटी जीरो आ गई हो, फिर भी इनकम टैक्स चाहता है नहीं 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 बोले आपको मिनिमम फिर भी इतना टैक्स भरना पड़ेगा। तो वो हम पढ़ेंगे ना एएमटी का कैलकुलेशन, लेकिन अभी थोड़ी बता सकते हैं कि एएमटी कैसे कैलकुलेट करते हैं, क्योंकि वो सेपरेट लेक्चर का पार्ट है। लेकिन इतना पता होना चाहिए कि टैक्स में रेगुलर टैक्स भी आता है सर, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट टैक्स पीछे पड़ चुके हैं। अब आप ये नहीं बोल सकते सर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट टैक्स क्या होता है, हाउस होल्ड एम्प्लॉय टैक्स ये नहीं पढ़ा है अभी, एएमटी नहीं पढ़ा है, लेकिन इतना पता है कि ये सारे टैक्सेशन को मिलाकर टोटल टैक्स बनता है और इसका हमें एस्टिमेट करना पड़ेगा करंट ईयर के पॉइंट ऑफ व्यू से, और अगर पिछले ईयर पे किया है तो पिछले साल का पूरा हंड्रेड परसेंट निकाल लेंगे और इसका पच्चीस परसेंट कैलकुलेट करके हर क्वार्टर में ये इंस्टॉलमेंट पेमेंट कर देंगे। ठीक है सर, ये बात भी समझ में आ गई। अब एक प्रोविजन स्पेसिफिक दिया है, लॉ में टेक्निकली कोई पॉइंट्स डाल दिए जाते हैं। अब ईयर पे मत जाना कि सिर्फ 2020 लिखा है, आने वाले समय में भी है।
तो उन्होंने बोला कि अगर आपकी AGI, if tax return shows AGI in excess of 150 और 75 मेरिट फाइलिंग सेपरेटली, तो यहाँ पर एक सेफ हार्बर रूल अप्लाई होगा, कंडीशनल रूल, कि आपको 110% का कैलकुलेशन करना पड़ेगा। मतलब अगर आप 2021 की टैक्स लायबिलिटी निकाल रहे हैं तो आपको 2020 के टैक्स का 110% लेना पड़ेगा। लिख रहे हैं ना, this rule requires that tax payer to make estimated payment of lesser of 110% of 2020 tax liability और 90% ऑफ द 2021 tax liability. तो मैं आपसे पूछूँ, अगर मैं 2023 के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूँ तो, तो सर 2023 में भी, हाँ, अब आप पूछने वाले थे सर ये सेफ हार्बर रूल क्या होता है। क्या होता है कि इनकम टैक्स अपने पास एक कंडीशनल चार्जिंग का पावर रखता है, उसको सेफ हार्बर रूल बोलते हैं। अभी उन्होंने नॉर्मल रूल क्या बनाया कि भैया आप क्या करो कि अगर आप पिछले साल का टैक्स देखो उसका 100% का कैलकुलेशन कर लो और करंट ईयर का 90% का टैक्स का कैलकुलेशन कर लो। पर उन्होंने बोला कि इसके कारण कई बार इनकम टैक्स के प्रोविजन अगर कुछ लोगों के ऊपर एप्लीकेबल नहीं हो पाए तो हमने एक सेफ हार्बर रूल कि इनकम टैक्स को नुकसान ना हो, एक कंडीशनल रूल डाल दिया। इसको बोलते हैं conditional rules. Safe harbour rule का मतलब कंडीशनल रूल्स कि अगर आपकी एजीआई 1,50,000 से ज्यादा है, मतलब आप बहुत ज्यादा पैसा कमा रहे हो। अब सर एजीआई 150 मतलब बहुत बड़ी बात है, क्योंकि एजीआई निकालने के लिए आपको बहुत सारे एडजस्टमेंट डिडक्शंस क्लेम करने पड़ते हैं, वो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो क्या बोला उन्होंने कि अगर आपकी एजीआई 1,50,000 के ऊपर चले जाती है, एजीआई 1,50,000 के ऊपर चले जाती है, तो हम 2021 की टैक्स लायबिलिटी निकालने के लिए एक नया रूल लगा देंगे, 110 of 2020 tax liability and 90% of 2021 tax liability. अब मैं आपसे पूछता हूँ कि अगर मैं 2023 में इसको रिप्लेस कर दूँ सेम प्रोविजन को, तो क्या होगा? समझ रहे हैं आप? हाँ अंकुर, आपने बिल्कुल ठीक लिखा है कि वो आपसे 10% एक्स्ट्रा कलेक्ट करना चाह रहे हैं कि अगर आप ज्यादा पैसा कमाते हैं। वो ये चाहते हैं कि अगर कोई ऐसा पर्सन जिसकी एडजस्टेड ग्रॉस इनकम 1,50,000 के ऊपर चले जाती है तो वो क्या करे, पिछले साल जो 100% लिखा है ना, बस इतना ध्यान रखो, ये प्रायर ईयर 100% की जगह 110% हो जाएगा। मतलब सर हम इतना रूल याद रख लें कि अगर किसी पर्सन की एजीआई Adjusted gross income one lakh fifty के ऊपर चली जाती है तो जो सौ परसेंट लिखा है वो कितना हो जाएगा? एक सौ दस परसेंट हर साल के लिए। क्योंकि अब हो सकता है कि आप एग्ज़ाम अप्रैल के बाद दो तो आपके ऊपर नया फाइनेंशियल ईयर के प्रोविज़न एप्लीकेबल हो जाए। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट तो अब ये हम तो ये तो नहीं डिसाइड कर सकते ना कि आप आज एग्ज़ाम दे रहे हो, कल दे रहे हो। अब आज आप बैठे हो, पता चले आप 2024 में एग्ज़ाम दे रहे हो, फिर क्या करेंगे? तो अगर कोई बहुत मेजर अमेंडमेंट आएगा तो वो उसमें डाल दिया जाएगा। अब मेजर कोई चेंजेस आ गया तो उसकी पीडीएफ बनाकर वो मैं जनरली डाल देता हूँ। लेकिन कोई मेजर नहीं है तो प्रोविज़न यहाँ पे 2020 21 लिखा है तो आप 22 23 के रिस्पेक्ट में भी सेम समझ सकते हो, क्योंकि कोई चेंजेस नहीं आया है। तो सर हमें करना क्या है? हमें ये करना है कि हमें सिर्फ़ इतना याद रखना है कि अगर A G I more than 150 है तो जहाँ पर 100 परसेंट लिखा है उसको कितना कर देंगे? 110 परसेंट। सर क्या हम इस बेसिस पे कुछ क्वेश्चंस करें? करते हैं। चलिए तीन चार क्वेश्चन मैं आप लोगों से करवाता हूँ। मैंने तीन चार क्वेश्चन अच्छे निकाले हुए हैं। वही क्वेश्चन जो अभी हम पढ़ रहे थे सेम। थोड़ा साइज़ बड़ा कर देता हूँ। चलिए आप लोगों को आंसर देना है। जो पढ़ा, mister Bagheli self employed musician, timely filed his first year income tax return which showed AGI 180। बस दिमाग क्लिक कर जाना चाहिए। एजीआई मतलब सेफ हार्बर रूल, डेढ़ लाख के ऊपर पहुँच गए सर। टोटल टैक्स 45,000 कहाँ का है सर? फ़र्स्ट ईयर का। फ़र्स्ट ईयर का टोटल टैक्स दे दिया, मतलब लास्ट ईयर का टैक्स दे दिया। He expect his year two total tax income 70,000. What is required payment of withholding and estimate? Easiest answer. एक ही कैलकुलेटर दबाना है और आंसर देना है, मतलब इससे सरल क्वेश्चन नहीं है। आई गेस सबको आंसर देना चाहिए।
अंकुर ठीक है तुम्हारा, अभी बाकी सब सोच रहे हैं। हम्म, क्या सोचने की क्या जरूरत है इसमें? आपने तो बता ही दिया था सर, एक बात आपने बताई थी कि पिछले साल का 100% और करंट ईयर का 90%, तो जो पिछले साल का 100 की जगह हम 110% लगाते हैं, दोनों में से जो कम हो। इस साल का टैक्स दिया हुआ ही एक्सपेक्ट टोटल टैक्स, देखो ध्यान से पढ़ो टोटल टैक्स, इस साल का टोटल टैक्स एस्टिमेट कर लिया 70, तो पिछले साल का 110, तो 45 का 110 कितना होता है 49,500 और 70, whichever is lower is your answer. क्या सिंपल सी बात थी, क्लियर। कहाँ रट्टाफिकेशन, कुछ भी नहीं है, सिर्फ प्रोविजन की आप, आप गोविंदा जोशी 63 पे क्यों पहुँच गए बेटा तुम? हम्म, क्या लॉजिक से 63 डाल दिया तुमने? 90% क्या हमने प्रोविजन क्या पढ़ा है सर? प्रोविजन पढ़ा है कि हम करंट ईयर का 90% और पीछे का 100%, लेकिन अगर एजीआई 150 है तो वो 100 की जगह कितना कर देंगे, 110 कर देंगे, बस यही पढ़ा है। और दोनों में से जो लेस है तो 49 था। अब आप ये मत पढ़ते फिर वो क्या लिखा है, इसके ऊपर मत जाओ। प्रोविजन मेरी सिंप्लीफाई लैंग्वेज में याद रखो। लॉक कर देते हैं इसको, वो ही गया था लॉक वैसे। हाँ, ये कैलकुलेशन लेगा आपका समय। अब देखो आप लोग स्ट्रगल क्यों करते हो, ये सामने आएगा। Steve and Joyce are married and have total income 195,500। फिर दिमाग में क्लिक, दिमाग में घंटी क्लिक करना चाहिए। Total income and itemise deduction 26,700, leaving estimated taxable income 168,800। हम बार बार एजीआई के ऊपर फोकस करते हैं। अब एस्टिमेटेड टैक्सेबल इनकम दे दी आपको 168,800। Assuming that for 2021 the tax on 168,800 would be 35,403। मतलब आपको दिमाग में फिगर साइड में लिखते आना चाहिए। फिगर साइड में कैसे लिखते आना चाहिए आपको?
यहाँ पर जब कभी भी आप क्वेश्चन करो तो थोड़ा सा मैं क्वेश्चन करने के समय एक नोट पेड लेके बैठो और यहाँ पे लिखो कि 35403 कौन से 2021 का टैक्स है, बाकी सब बकवास है। 35403 फोकस करने के लिए। They have withholding tax 30,000 during year, TDS cut गया सर 30,000 कट चुका, विथ होल्ड को मैंने अपनी लैंग्वेज में लिख लिया TDS. In 2020 they paid total 42,000 taxes, तो लास्ट ईयर 42 पे कर दिया था। आप एजीआई भूल भी जाओ तो भी लॉजिक से कर सकते हो क्वेश्चन को, पता है एजीआई याद नहीं भी रहे तो, क्योंकि लिस्ट है सर। अब इतनी हिंट काफी होती है कि इंटेलिजेंट स्टूडेंट के लिए। और अगर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन सामने हो तो गेस करना तो और भी है। क्या सर नो Estimated Tax, तो ये तो हो ही नहीं सकता। जरा अंकुर तुम कैलकुलेशन में लिख लो, तुम्हारा आंसर सही है, मुझे कैलकुलेशन बताओ तुमने कैसे किया कि गेस वर्क मार दिया तुमने, तुम्हारा आंसर सही है। I need calculation from you. आगे नहीं बढ़ूँगा। मान के चलो आप एजीआई ज्यादा मान के चल रहे हो, करंट ईयर की तो एजीआई दी नहीं है क्वेश्चन में, तो 110 ले लें, तो लीस्ट आता है ना, तो लीस्ट में दिमाग नहीं लगा पा रहे आप। हम्म? छियालीस दो सौ ये आएगा, इसका कितना आएगा 90%, 35,403 इंटू 90%। आप सब ऑलरेडी 30,000 भर दिया है। आंसर बच्चे समझ नहीं पा रहे, कहाँ खोए वो। हम्म, सीधी बात है सर, ये आंसर होने वाला है। आपने बता तो दिया। सर, इस क्वेश्चन में एजीआई नहीं भी पता होती तो लीस्ट है। हाँ कैलकुलेशन तुमने भेज दी। अरे हमने अभी प्रोविज़न पढ़ा ना, हमको कहाँ के लिए पता करना है? 2021 के लिए पता करना है सर इस क्वेश्चन में 2021 के लिए। तो सर हमको 2021 का 42,000 टैक्स दिया हुआ है। तो सर हमने पढ़ा हुआ पिछले साल का अगर एजीआई हमारी देखो अगर टैक्सेबल इनकम ज़्यादा है लिख रहे हैं ना 195 500 है और आइटमाइज तो एजीआई के पहले आती है बाद में आती है। तो सर आइटमाइज से कोई लेना देना नहीं अगर नेट टोटल इनकम 195 500 है तो एक सिंपल लॉजिक लगा भी सकते हो। बताओ यहाँ पे चलो यहाँ पर अगर एग्जामिनर 110 परसेंट पूछ रहा हो तो, तो भी आप 110 ही बोलते पूछो क्यों? क्योंकि अरे जब टोटल इनकम दे रखी है 195 500 तो एजीआई एजीआई और कुछ डिडक्शन नहीं दी तो एजीआई भी तो इतनी चाहिए होगी ना 150 के ऊपर ही हो रही है कि नहीं एजीआई? जब आपको ग्रॉस मैंने आपको बताया था कि अगर कोई एडजस्टमेंट नहीं हो तो एजीआई वही मान लेते हैं बताया है ना पीछे के लेक्चर से। तो सर यहाँ पे सीधा प्रोविज़न क्या लगने वाला था? थर्टी फाइव फोर ज़ीरो का एक सौ दस परसेंट भी लगा लेते हैं आप हंड्रेड परसेंट वट अगर आप एजीआई वन फिफ्टी के ऊपर मान रहे हो क्योंकि लीस्ट लेना है तो फिर टेंशन ही खत्म हो गई थी सर। बयालीस हज़ार का नब्बे परसेंट निकालते हम उसमें से जो टीडीएस माइनस कर दिया उसको बाहर कर देते। क्लियर है सभी को? कोई ऐसे स्टूडेंट तो नहीं है? क्लियर है ना? ये बहुत सरल सी बात थी लेकिन फिर भी मेरे को समझ में नहीं आ रहा है कि स्टूडेंट क्यों स्ट्रगल कर रहा है ऐसा तो कुछ इसमें है भी नहीं। क्या रीजन है? ब्लॉक हो जाता है कई बार बच्चों का दिमाग लाइव क्लास में। हम्म? अगला क्वेश्चन यहाँ एजीआई दे दिया आपको। Mister Berry a self employed musician timely filed his 2020 return which showed AGI 220 तो दिमाग लगा लिया कि सर एक पचास के ऊपर पहुँच गए और 65,000 दिया हुआ है। और expect his 2021 tax is 82,000 तो करंट ईयर का बच्चे पता नहीं कहाँ आज संडे अंडे तो नहीं मना रहे आप लोग, इतना सिंपल क्वेश्चन, इसमें तो कुछ है ही नहीं। क्या करना है सर इसमें? 90% ऑफ करंट ईयर, तो 82 का 90% निकालो। चलो कुछ बच्चों ने भी आंसर दे दिया। अरे सर एजीआई 150 के ऊपर थी तो हमने क्या करना है, 110% निकालना है। सो 110% हमने निकाला तो 65,000 का 110% कितना आता है, 71,500। और करंट ईयर का 82 है, 82 का 90% कितना होता है? आज घर पे जाके चारों क्वेश्चन करना आप लोग, विच एवर इज लोअर। चलिए ये क्वेश्चन जो है ये इंटेलिजेंट लोगों के लिए है, मतलब एग्जाम में आपको कई बार ऐसे क्वेश्चन फेस करने पड़ेंगे जो आपने नहीं पढ़े। थोड़ा सा मैंने साइज वो कर लिया क्योंकि वो विंडो में नहीं समा रहा था। क्वेश्चन का इंटरप्रिटेशन मैं आप लोगों के लिए कर देता हूं, पहले आप लोग पढ़ लो आराम से। Sue must make estimated tax payment 4000 for the tax year. ये टोटल टैक्स हो गया, कैलकुलेशन करके दे दिया उन्होंने। She makes the following payments. First payment previous year के रिफंड से कर दिया है, कितना कर दिया, थाउजेंड डॉलर। सेकेंड पेमेंट जो उसने किया है वो 20 अप्रैल को किया है। तो आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं क्या उसने टाइमली पेमेंट किया है कि नहीं किया है, आपको यही आंसर देना है, बाकी सब पढ़ने की बकवास है जरूरत। विच ऑफ द फॉलोइंग है, क्या उसने टाइम से पेमेंट किया है कि नहीं किया, आप लोगों को ये बताना है। इंटेलिजेंट क्वेश्चन है ये। प्रतीक्षा लिख रहे हैं सर टाइम से पेमेंट नहीं किया है। चलो जरा पोल करते हैं इस पे, कितने लोगों को लगता है टाइम से पेमेंट किया है, कितने लोगों को लगता है नहीं किया है।
यस और नो। देखें क्लास में बच्चे इंटरप्रिटेशन कितना सही करते हैं। सर पंद्रह अप्रैल डेट बताई थी हमको और हम तो रट्टाफिकेशन मार के आए थे। पंद्रह अप्रैल जनता बटी हुई है, लेकिन अभी पाँच पर लोग सोच रहे हैं कि आंसर नहीं देना है आज। कसम खा रखी है पाँच स्टूडेंट ने कि आंसर नहीं देना है सर। हम्म? एक मिनट का समय हो गया, पोल आपको एग्ज़ाम में इससे कम समय मिलेगा। एक एक डेढ़ मिनट तो मिलता ही है, डेढ़ मिनट। नो वाले मतलब वो लिख रहे हैं टाइम से पेमेंट नहीं किया। नो का मतलब ये ना कि टाइम से पेमेंट नहीं किया और यस का मतलब टाइम से पेमेंट कर दिया। अभी भी चार पाँच लोग विचार कर रहे हैं। हम्म? क्या आंसर नहीं देने। अच्छा मैंने देखा कुछ कितने ही स्टूडेंट कई बार क्लास में अगर दस स्टूडेंट भी बैठे हो ना तो दो तीन आंसर नहीं देते। वो शाम को एक आईएफआर क्लास लेकर लगती है, उसमें सेवेंटी कई बार स्टूडेंट होते हैं, सत्तर में से बीस स्टूडेंट आंसर देते ही नहीं है। बोले चलने तो बढ़िया आराम से, बिल्कुल लस्सी अस्सी पी के संडे बैठते हैं वो वो आंसर नहीं देते हैं। तो इसके कारण वोटिंग का रिज़ल्ट सही नहीं आ पाता है। वो बीस परसेंट अलग ही चलते हैं। अब इस क्लास में भी चार पाँच लोग ऐसे हैं जो आंसर नहीं दे रहे हैं, या हो सकता है उनको पोल में आंसर करते नहीं आता हो। तो जो लोगों ने आंसर नहीं दिया दो ढाई मिनट में एंड पोल करते हैं और शेयर रिज़ल्ट करते हैं कि देखो कितना कंफ्यूजन आपको है। हमने डेट पढ़ी थी एक और बात कि सर हमको कितना परसेंट एडवांस टैक्स पे करना पड़ता है, पहली इंस्टॉलमेंट कितनी पे करनी पड़ती है, ये तो टोटल टैक्स पेमेंट है, चलो ये तो बताओ कितना पेमेंट करना पड़ता है एडवांस टैक्स, Estimated Tax कितना अमाउंट करना पड़ता है।
अरे ये तो बता दो बेटा कितना पेमेंट करना पड़ता है शुरू में। अरे अमाउंट बता दो बेटा सर, पच्चीस परसेंट करना पड़ता है, थाउजेंड डॉलर पेमेंट करना चाहिए ना पंद्रह अप्रैल तक, ये तो पता है ना सर, पंद्रह अप्रैल तक थाउजेंड डॉलर का पेमेंट करना चाहिए। चार हजार लिखा हुआ Estimated Tax पेमेंट, तो फोर थाउजेंड का ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है थाउजेंड। और सर वो हमने पिछले साल के रिफंड से ऑलरेडी पेमेंट कर दिया है, लिख रहा है first payment credit of thousand from the previous year refund. कब कर दिया? पहले ही कर दिया। तो इसका मतलब sir she has made timely payment. कहाँ लॉजिक लगा रहे हो आप सर जी? फोर थाउजेंड का ट्वेंटी फाइव परसेंट आता थाउजेंड, वो already first payment last year के रिफंड से हो गया है। दूसरा डेट देखा जाए तो आपको डेट पता होनी चाहिए पंद्रह अप्रैल, पंद्रह अप्रैल तक है ना। और दूसरा आप जरा दूसरा निकालो सर, चार हजार का आप देखो दूसरी डेट तक देखो, पंद्रह अप्रैल के बाद अगली डेट क्या आती थी, अगली डेट कौन सी थी? तो सर जब ऑलरेडी रिफंड से पेमेंट कर दिया तो किस प्रकार की पेनल्टी, ना तो कोई पेनल्टी लगेगी ना कुछ होगा। तो पंद्रह जून के पहले पेमेंट हो चुका है। इस क्वेश्चन को जरा घर पे सोचना, आप लोगों को है ना दो तीन काम करने की जरूरत है। क्वेश्चन, अच्छा मैं आपको एक थोड़ा सा एक्सपीरियंस भी शेयर करता हूं। मेरी एक स्टूडेंट है, उसने uscpa के रेगुलेशन में 92 स्कोर किया था और ea बन गई है वो, तो उसका एक एक्सपीरियंस बता रहा हूं, आप लोगों को काम आएगा। वो क्या करती थी पहले, बोले सर सबसे पहला काम मैंने आपके लेक्चर सुने, उससे मेरे को एक फायदा मिल जाता था, मुझे बेसिक्स समझ में आ जाता था। पहली बात मैंने लेक्चर सुने। दूसरा बात मैंने करी रीडिंग। मैं आपको पास होने की टिप बता रहा हूं। उसने इनरोल्ड एजेंट बन गई, आज वो कनाडा में है, थोड़े दिन में उसका भी इंटरव्यू भी करवाऊंगा, शेड्यूल है मेरा उसके साथ में। तो रीडिंग सबसे पहले उसने मेरे को खुद, मैंने उसके साथ डिस्कस किया कि यार तुमने इतनी जल्दी सीपीए का रेगुलेशन 92 स्कोर की और इनरोल्ड एजेंट के तीन पेपर पास किए, क्या स्ट्रेटजी थी? बोले सर सबसे पहले आपके लेक्चर्स को वॉच किया प्रॉपरली, उसके बाद एक बार रीडिंग की, फिर एमसीक्यू पे आई मैं। एमसीक्यू में मेरा ना स्टार्टिंग में पचपन percent to six to sixty percent ही आता था लॉजिकली। जो लॉजिक क्लियर नहीं होते थे, जो चालीस परसेंट मेरी अगर गलती हो रही है तो उसके बाद उन चालीस परसेंट रॉन्ग प्रोविजंस को मैं वापस से पढ़ती थी।
प्रोविजन को पढ़ती थी कि यार ये क्यों गलत हुए वापस जाके, ये चालीस परसेंट कॉन्सेप्ट मेरे जो गलत क्यों हुए इसको जाके पढ़ती थी मैं। चालीस परसेंट पोर्शन को जो रॉन्ग पोर्शन उसको जाके बुक की रीड करी मैंने, प्रॉपर बुक की रीडिंग करी जो आपने नोट्स वगैरह प्रोवाइड किए उसकी प्रॉपर रीडिंग करी, और फिर सबको मिलाकर एक फुल टेस्ट और दे दिया। और फुल टेस्ट करने के बाद भी एट्टी फाइव ही आते थे बोले कई बार, फिर भी पंद्रह परसेंट परफेक्शन नहीं आ रहा है। तो इस पंद्रह परसेंट, फिर इस पंद्रह परसेंट के कॉन्सेप्ट को समझा, मतलब एक एक चैप्टर को कंप्लीट करने के लिए मैंने ten ten hours to fifteen fifteen hours दिए। और मैंने जब इनको सारों को प्रोविजंस को पढ़ लिया यूनिट को, तो जो मेरी मिस्टेक होती थी उसके मैंने नोट्स बना लिए कि इन एरियाज में मैं वीक हूँ, बाकी में तो स्ट्रांग ऑलरेडी हूँ मैं। तो इस तरीके से मेरे जब तक मैं किसी एक पर्टिकुलर यूनिट के अंदर 90% स्कोर नहीं कर रही थी, मैं आगे नहीं बढ़ रही थी। तो ये स्ट्रेटजी मुझे बहुत वंडरफुल लगी कि सही बात है। पहले आपने क्या किया, लेक्चर सुने, कॉन्सेप्ट क्लियरिटी आ गई, बुक की रीडिंग कर दी, then start for the MCQ. लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, पचास से साठ परसेंट स्कोर किया, चलो भैया दूसरी यूनिट पे चलते हैं, अरे चलो भैया तीसरी पे चलते हैं। और उससे बुरा काम बच्चे क्या करते हैं कि आज पढ़ा एक हफ्ता और पंद्रह दिन नहीं पढ़े, फिर उठाए सात दिन रेगुलर स्टडी, दो से तीन घंटे आपको रेगुलर पढ़ना पड़ेगा। तीन घंटे, डेढ़ घंटा आप सुबह पढ़ो, सीपीए वाले स्पेशली डेढ़ घंटा सुबह पढ़ो, डेढ़ घंटा शाम को पढ़ो, तीन घंटे की स्टडी दो किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में, आप चार महीने में उसको पास कर लोगे, मैं लिख के दे रहा हूँ, कंसिस्टेंटली फोर मंथ। और इनरोल्ड एजेंट वाले स्टूडेंट को डेली दो घंटे पढ़ना है बस, क्योंकि एमसीक्यू है। इनरोल्ड एजेंट एक ही तो पेपर है यार, एक पेपर के उन्होंने तीन पार्ट कर दिए, तो उसमें भी हम स्ट्रगल कर रहे हैं कई बार। और इनरोल्ड एजेंट का तो रिजल्ट भी नाइन्टी परसेंट है, पता है आपको, आजकल भरपल्ले रिजल्ट आ रहे हैं इसके। मतलब मैं सीपीए वालों को बोलता हूं, वो तो साथ बैठे बैठे एग्जाम दे दो, कोचिंग वोचिंग करने की जरूरत नहीं है आपको, पास हो जाओ, खर्चा भी कम है, पेपर भी सस्ता होता है उसका। तो हम पढ़ रहे थे सर, अब सर टाइम से नहीं पे किया तो पेनल्टी पांच परसेंट अनपेड अमाउंट के ऊपर पेनल्टी लगा लेंगे, मैक्सिमम पच्चीस परसेंट। कितनी? अंडर पेमेंट के ऊपर पांच परसेंट की पेनल्टी है। कुछ कंडीशन में नहीं लगाएँगे सर, थाउजेंड डॉलर से कम का टैक्स आता है, नहीं लगाएँगे। पिछले साल कोई टैक्स लायबिलिटी थी ही नहीं, last year no tax liability was incurred in the prior year tax.
और किसी के साथ कोई जेन्युइन प्रॉब्लम आ गई तो आईआरएस जल्लाद नहीं है, वो भी इंसान है, इंसान ही बैठते हैं वहाँ पे। वेव ऑफ कर देंगे आपको रीजनेबल कॉस्ट के बेसिस पर। अगर आप कम पेमेंट कर पाते हो हर इंस्टॉलमेंट पे, जितना जितना अमाउंट आपने कम पे किया उसके ऊपर पाँच परसेंट से मैक्सिमम पच्चीस परसेंट तक लगा सकते हैं वो आपके ऊपर, क्योंकि पांच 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 परसेंट करके लगाएँगे तो टोटल मिला के टैक्स का पच्चीस परसेंट के ऊपर नहीं लगाए। मतलब ये बोलना चाहते हैं कि अगर आपका टैक्स पंद्रह सौ बना है तो उसका पच्चीस परसेंट से ज्यादा पेनल्टी नहीं लगाई जा सकती, ये प्रोविजन है। खत्म, एडवांस टैक्स इतना ही है। सो ये हमने एडवांस टैक्स को डिस्कस किया। अब वो एक पॉइंट, पॉइंट को हम डिस्कस कर लेते हैं जो हमने एनुअलाइज पॉइंट को डिस्कस करना था, जो मैंने ऊपर छोड़ दिया था। वैसे इस पॉइंट की जरूरत नहीं पड़ेगी, बहुत सारे ऑथर ने तो दिया भी नहीं है और आईआरएस की वेबसाइट पे भी ये पॉइंट नहीं लिखा, लेकिन एक ऑथर की बुक में लिखा था, इसीलिए मैं इंटरेस्ट वगैरह नहीं लगता, पेनल्टी लगती है। तो यहाँ पर एक पॉइंट है नाइंटी परसेंट, अगर हम इस पॉइंट को पढ़ें कि अगर आपकी इनकम अनइवन होती है तो वो क्या बोल रहे हैं, ninety percent of annualised current year tax. मतलब वो क्या करेंगे, आपका एक एवरेज टैक्स रेट निकालेंगे, क्योंकि अमेरिका में एक कॉन्सेप्ट है कि फर्स्ट जनवरी से थर्टी फर्स्ट दिसंबर के अलावा भी आप अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन कर सकते हो। फिजिकल ईयर, आप दो ईयर के बीच में पढ़ रहे हैं, पता चला दो हज़ार बाईस में रेट अलग है, दो हज़ार तेईस में रेट अलग है, तो क्या करोगे बताओ, कैसे एस्टिमेट करोगे? तो उसके लिए आपको एवरेज रेट निकालनी पड़ेगी। एवरेज रेट कैसे निकलेगी सर? मान के चलो छह महीने यहाँ पे आ गए, या ऐसा ले लो सेवन मंथ इधर आ गए, फाइव मंथ इधर आ गए, तो यहाँ पे रेट था तीस परसेंट, यहाँ था बीस परसेंट। समझते हो एनुअल कैसे निकलता? मैं कैलकुलेशन बताता हूँ आपको। मान के चलो दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस की बात कर रहे हैं, यहाँ आपकी इनकम थी दस हजार, यहाँ थी पच्चीस परसेंट, यहाँ पे रेट था दस परसेंट, यहाँ था बारह परसेंट। बताइए टैक्स कितना आएगा और एवरेज रेट निकाल के बताओ कितना आएगा। बताइए टैक्स कितना सर? यहाँ आ गया एक हजार, आ गया कि नहीं आ गया? दस हजार का दस परसेंट और पच्चीस हजार का बारह परसेंट कितना होता है? तीन हजार, तीन हजार ही होता ना, लिख लू ना। टोटल कितना हो गया? फोर थाउजेंड डिवाइडेड बाई कितना कर दूँ?
तो रेट निकाल लो। ऐसे एनुअलाइज रेट क्वार्टरली निकालना पड़ेगा। 11.43 जो भी आ रहा है। बट इतना पूछते नहीं है यार वो। तो मैंने इसलिए इस पॉइंट को कटवा दिया था। नहीं तो क्या होगा कि आप ऐसे प्रोविज़न के ऊपर ज़्यादा दिमाग लगा दोगे जो एग्ज़ाम में है नहीं, जो आपसे पूछा भी नहीं जाएगा और ना कोई क्वेश्चन है बुक में। तो पता चले आप इसको समझने में अपनी एनर्जी वेस्ट कर दो, इसलिए मैंने बोला कि इसको काट दो, लेकिन लेक्चर के एंड में समझाता हूँ, क्योंकि प्रोविज़न तो है ना। बट ऐसा कोई क्वेश्चन मैंने देखा नहीं है किसी भी बुक में, और ना कोई मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, और ना कहीं किसी वेबसाइट में कहीं ऐसा कोई कैलकुलेशन करके दिया है। ये मैंने एक इंटरप्रिटेशन निकाला, वो कहाँ से निकाला है, वो जनरल वगैरह पढ़ने पड़ते हैं, तो इस तरीके से आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। सो, ये हमारा वो वाला सेशन था, और कल का एक पार्ट बचा हुआ इसको कवर करते हैं, पहले इसको स्टॉप कर दें मीटिंग को।